नमस्कार, ओम शांति, आपको स्वागत है आपके YouTube channel seek the soul the truth lies within में। और आज परमपिता परमात्मा हमें साधारण मतलब सिंप्लिसिटी और महानता कैसे प्राप्त करें उसके द्वारा, उसके बारे में हमें समझाते हैं। तो हम कैसे सिंपल बने और कैसे सैंपल बने। तो दुनिया आज कॉम्प्लिकेशंस में है, बहुत सारी लोग कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं चाहते हैं और साथ ही साथ कॉम्प्लिकेटेड इंसानों के साथ में संबंध भी नहीं चाहते हैं। तो हम किस प्रकार से साधारण बने और किस प्रकार से महान बने, उसके बारे में बाबा कहते क्या हैं, इसको हम देखते हैं विस्तार से। बाबा कहते हैं, साधारणता द्वारा महानता को प्रसिद्ध करने वाले सिंपल और सैंपल भव। विस्तार में लेके चलेंगे इसको। जैसे कोई सिंपल चीज अगर स्वच्छ होती है तो अपने तरफ आकर्षित जरूर करती है। सिंप्लिसिटी आकर्षित करती है, चाहे वो सिंपल चीज हो, चाहे वो सिंपल आसान हो, इंसान हो, तो वो भी आपको आकर्षित करेगा। जितना इंसान कॉम्प्लिकेटेड होगा, जितना मैनिपुलेटिव होगा इंसान, उससे आप दूर रहना चाहेंगे। जितनी ही कॉम्प्लिकेटेड चीज होगी उससे आप दूर रहना चाहेंगे। तो फिर बाबा कहते हैं, ऐसे मनसा के संकल्पों में, मतलब कि माइंड के जो थॉट्स होते हैं उनमें, फिर और संबंध में जो रिलेशनशिप्स में आते हैं, कुछ लोग होते हैं जो कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, अंदर कुछ बाहर कुछ होते हैं, वो है कॉम्प्लिकेटेड। और कुछ लोग होते हैं जो कि बिल्कुल जो मन में आता है लेकिन साफ होता है दिल, वो उस चीज़ को कह देते हैं, जिससे कि औरों का भी भला होता है और अपना भी भला होता है। व्यवहार में आप जैसे किसी के साथ में संबंध में तो आए, व्यवहार में आए, आप दोनों ने मिलकर के काम करना शुरू किया, उसमें अगर आपके पास में ईर्ष्या हुई या आपके पास में किसी चीज़ की ऊंच नीच की बात हो गई, आपको कोई बात अच्छी पसंद नहीं आई, आपके आइडिया को, आपके प्लान को अगर माना नहीं गया, तो आपने कॉम्प्लिकेशंस लानी शुरू करी, आपने अपनी मान बात को ज़बरदस्ती मनवाना शुरू किया, तो बाबा कहते हैं वो हो गया व्यवहार। फिर बाबा कहते हैं रहन सहन में आसपास अगर रहते भी हैं, एक दूसरे के साथ में संबंधी होते हैं, रिलेशंस में होते हैं, तो किसी की कुछ चीज़ें पसंद नहीं आती, किसी की कुछ आदतें पसंद नहीं आती हमें, है ना। तो अगर हम कॉम्प्लिकेटेड होंगे व्यक्ति, तो हम क्या करेंगे, हम उनको ज़ोर ज़बरदस्ती करके, मैनिपुलेट करके किसी भी तरीके से अपनी बात मनवाएंगे, उनकी हैबिट्स को चेंज करने की कोशिश करेंगे, है ना। जैसे कहते हैं गाड़ी को ऊपर जाते समय आपको धक्का देना पड़ता है, तो अगर आप पहाड़ पे किसी गाड़ी को धक्का देंगे तो आपको मुश्किल होगी। वैसे ही किसी के संस्कार को अगर आप चेंज करने की कोशिश करते हैं, वो जैसा हो गया जैसे कि गाड़ी को धक्का देना, किसी की आदतों को चेंज करना, जैसे कि किसी को गाड़ी को धक्का देना जैसे हो जाता है। तो रहन सहन में भी अगर होते हैं जो सिंपल और स्वच्छ रहते हैं, किन की चीज़ों में, संकल्पों में, उनके जो थॉट्स होते हैं, संबंध में सिंपल हैं, व्यवहार में एक दूसरे के साथ में सिंपल हैं, रहन सहन में एक दूसरे के साथ में सिंपल हैं, उनकी बहुत ज़्यादा इच्छाएँ नहीं हैं, उनके बहुत ज़्यादा जितनी इच्छाएँ होती हैं किसी व्यक्ति की उतनी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। अगर आपकी बहुत ज़्यादा इच्छाएँ हैं, आप किसी घर में जाकर रहे, आपको ये पसंद नहीं आया, आपके अनुसार ये नहीं चीज़ नहीं हुई, आपके अनुसार आपको खाना इस प्रकार से नहीं दिया गया, तो आप कॉम्प्लिकेटेड हो जाएँगे, आपको कोई संतुष्ट नहीं कर पाएगा। तो बाबा कहते हैं अगर आप सिंपल रहते हैं तो फिर बाबा कहते हैं वह सैंपल बन, क्या बन जाते हैं वो आत्माएँ, वो सैंपल बन सर्व को अपनी तरफ स्वतः आकर्षित करते हैं। तो एक घर में आया हुआ मेहमान अगर कॉम्प्लिकेटेड हो, हर चीज़ में वो कंप्लेन करे, आपकी बनाई हुई चीज़ों में कहे कि ये तो ऐसे नहीं बनना चाहिए था, ऐसे बनना चाहिए था, ऐसे नहीं रखना चाहिए था, ऐसे रखना चाहिए था, आपको बेड थोड़ा सा ऐसे रखे तो बेटर है। आपका घर में ये जो वार्डरोब है ना, ये इस जगह ठीक नहीं लगता, उधर रखिए आप। कोई अगर दखल अंदाजी करेगा सिंप्लिसिटी की जगह, अगर वो कॉम्प्लिकेशंस में आएगा आपके साथ में, जोर ज़बरदस्ती करेगा, तो ऑब्वियसली वो व्यक्ति आकर्षित करने वाला नहीं, उल्टा आप उससे रिपेल होंगे। आप चाहेंगे कि वो कितना जल्दी इस घर से चले जाए फटाफट, चाहे वो आपका साथी हो, चाहे आपका वो संबंधी हो, या कोई गेस्ट भी हो आपके घर में आया हुआ रहता हो, तो आप चाहेंगे वो दूर से ही जल्दी लौट जाए। तो बाबा कहते हैं सिंपल अर्थात साधारण। और साधारण व्यक्ति कौन होता है? जिसके पास में बहुत इच्छाएँ नहीं होती हैं, जिसके पास में बहुत कॉम्प्लिकेटेड रहने की इच्छा नहीं होती है। वो हर चीज़ में साधारणता ढूंढता है और हर छोटी छोटी चीज़ से संतुष्ट हो जाता है। उसको संतुष्ट करने के लिए बहुत ताकत नहीं लगानी पड़ती है। उस व्यक्ति को संतुष्ट करने के लिए आपको जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी पड़ती है, आपको बातों को घुमाना नहीं पड़ता है, और साथ ही साथ आपको फूक फूक कर पैर नहीं रखने पड़ते हैं। जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा सोच करके कहीं ये कह दिया तो ये बुरा मान जाएगा, ऐसे ना कह दूँ, क्या कहूँ इसके सामने कि ये खुश रहे। ऐसे व्यक्ति के सामने अगर आप आएंगे तो आप कभी खुश नहीं हो पाएंगे, आप ना उससे आकर्षित हो पाएंगे। कि आप उस प्रकार के व्यक्ति हैं, अपने आप को चेक करें। फिर आप कहते हैं साधारणता से ही महानता प्रसिद्ध होती है। तो जो सिंपल आत्माएं होती हैं, जो साधारण आत्माएं होती हैं, जिनकी इच्छाएं बहुत नहीं होती हैं, जो कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती हैं, जो छोटी बातों से ही संतुष्ट हो जाती हैं, कुछ चीज़ भी मिल जाए, साधारण खाना मिल जाए उससे भी संतुष्ट हो जाती हैं, वो कभी कंप्लेन नहीं करती हैं, कभी कंपेयर नहीं करती हैं। हमें तो, हमें तो, हमने तो इतना दिया था आपको जब आप आए थे खाना खाने के लिए, तो हमें तो आपने इतना बड़ा साधारण खाना खिला दिया। ऐसी आत्माएं जो होती हैं वो बहुत आकर्षित करती हैं, लेकिन जो कंप्लेन करने वाली होती हैं वो दूर से ही उनसे लोग भागते हैं।
क्योंकि उनके अंदर महानता नहीं होती। तो साधारण आत्मा अगर आप हैं तो आप एक महान आत्मा के दर्जे में आते हैं। तो बाबा फिर कहते हैं, जो साधारण अर्थात सिंपल नहीं, वह प्रा, प्रॉब्लम रूप बन जाते हैं। जो सिंपल नहीं होते, वो प्रॉब्लम रूप बन जाते हैं। हर चीज में प्रॉब्लम, उनको संतुष्ट करना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कहा गया ना कि फूक फूक करके पैर रखने पड़ते हैं, मतलब बहुत सोच समझ करके बोलना पड़ता है, कहीं रूठ ना जाए, कहीं दिल दुख ना जाए उनका, कहीं वो डिप्रेशन में ना चले जाएं, कहीं वो बुरा ना मान जाएं, कहीं वो असंतुष्ट ना हो जाएं, उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाए। तो इस प्रकार की आत्माएं सिंपल भी नहीं होती हैं और लोग उनसे आकर्षित भी नहीं होते हैं और उनके अंदर महानता भी नहीं होती है। तो बाबा कहते हैं कि आप किस प्रकार की आत्मा हैं, किस प्रकार की बननी चाहते हैं आप आत्मा, उसको आप चेक करें और इस जीवन को कैसे जिएं कि साधारण रहकर के भी हम कैसे जी पाएं जीवन, ये जीवन शैली सीखने के लिए आपको ब्रह्मा कुमारी इस गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में जाकर के सेवन डेज का बेसिक कोर्स करना होगा और आगे मेडिटेशन तपस्या सीखनी होगी, जो कि आप हर दिन एक घंटा निकाल करके कर सकते हैं। इसी के साथ में आपकी शुभ रात्रि, ओम शांति।